लखनऊ के सबसे बड़े इस्लामिक सेमिनरी नदवा में 17 तारीख यानी कि कल All India Muslim Personal Law Board अपनी बड़ी बैठक करने जा रहा है, जिसमें यह फैसला लिया जाएगा कि क्या review petition Ayodhya फैसले पर डाला जाए या नहीं। जितने बड़े नाम हैं, चाहे Zafaryab Jilani हो, ओवैसी हो, ऐसे तमाम लोग चाहते हैं कि अयोध्या फैसले पर एक बार फिर से review petition डाला जाए। लेकिन दूसरे लोग क्या कहते हैं, हमारे साथ इस वक्त मोहसिन रजा हैं जो कि योगी सरकार के मंत्री हैं। Mohsin ji, All India Muslim Personal Law Board ने तय कर लिया है, कल उनकी बड़ी मीटिंग होने जा रही है, तमाम बड़े नेता यहां पहुंचने वाले हैं। यह बताइए कि इस मीटिंग का क्या रिपरकशन होगा?
मुझे लगता है कि पहले तो उन्हें देश को बताना चाहिए कि आखिर इसके पीछे कौन लोग हैं और ये संस्था कहां से इसको फंडिंग हो रही है ये सब काम करने के लिए, कि जब माननीय सर्वोच्च न्यायालय का फैसला आने वाला था उस समय भी इन्होंने उससे पहले भी यहां पर एक मीटिंग करी थी, तब भी देश का माहौल खराब करने की ऐसी हमेशा कंट्रोवर्सी में रहने वाली All India Muslim Personal Law board board के सदस्य और ये बयान जो देते हैं या जो भी काम करते हैं वो इनके बयानात और इनके जो भी इस तरह के आयोजन होते हैं वो देश में माहौल खराब करने जैसी स्थिति बनती है। आज भी ये जो कल बैठक करने जा रहे हैं, आखिर uttar pradesh में क्यों आ रहे हैं आप? आप हैदराबाद में कर लीजिए, दिल्ली में आपको रिव्यू रिव्यू आपको वहां दायर करना है, आप दिल्ली करते, यहां लखनऊ क्यों आ रहे हैं बार बार आप? और यहां पर एक धार्मिक संस्था को आप एक अड्डा बनाना चाहते हैं, फिर बाद में जब आप कुछ करके चले जाएंगे और प्रश्न चिन्ह लगेगा तो ये विवाद पैदा करने वाली बात तो कहीं ना कहीं
वो कहते हैं कि उनका डेमोक्रेटिक राइट है, संविधान ने उन्हें यह अधिकार दिया है कि वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पर भी समीक्षा की बात कर सकते
मैंने मैंने कहा मना किया, आप समीक्षा करिए ना। जब आप एक यहाँ अमन कायम हो चुका है, पूरे देश के 100 करोड़ से ज्यादा 125 करोड़ लोगों ने उस फैसले को मान लिया है, माननीय सर्वोच्च न्यायालय के फैसले को। आप खुद आपके एक एक सदस्य ने कहा था कि जो माननीय सर्वोच्च न्यायालय का फैसला आएगा उस फैसले को हम मानेंगे, चाहे वो ओवैसी साहब हो और चाहे और उनके दीगर Zafaryab Jilani हो, सबने यही एक, एक सुर में सारे बोल रहे थे। अब वो सुर क्यों बदल गए? इसके पीछे आपको कौन है, आपके पीछे इसके पीछे किसकी साजिश है आपको बताना होगा। आपकी फंडिंग कौन कर रहा है, ये सब इंतजामात कौन है पीछे आपके? क्या देश का माहौल खराब करना चाहते हैं आपका, या आप अपनी छोटी सी एक पार्टी की सियासत के लिए तमाम मुसलमानों को फिर से आप हिंदू मुस्लिम कराना चाहते हैं? यही तो नजर आ रहा है, उसके सिवा कुछ नहीं नजर आ रहा है।
हैं। नहीं, आ, ये बताइए कि आपको लग रहा है क्या कि ऐसी मीटिंग से आ, हालात खराब होंगे?
देखिए, मुझे लगता है कि पूरी देश के तमाम मुसलमानों ने उस फैसले को, माननीय सर्वोच्च न्यायालय के फैसले को सराहा है, माना है, सर्वसम्मति से सबने माना है। और इस तरह से बार बार बात को उठाना, मीडिया पर बोलना या ट्वीट करके इस तरह के अनर्गल बातों को करना, पहली चीज तो वो अपना लोकसभा का ही संवैधानिक पद जिस पर वो बैठे हैं, शपथ ली थी उन्होंने, उसका अधिकार खो चुके हैं, क्योंकि माननीय सर्वोच्च न्यायालय पर वो सवाल उठाते हैं, रोज रोज सवाल उठाते हैं और अपने को बैरिस्टर कहते हैं। अरे ओवैसी साहब, आप तो विदेशों में पढ़े हैं, आप बैरिस्टर बन के बाहर से आए हैं, यहाँ के गरीब मुसलमानों के बारे में कभी चिंता की होती ना मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने, तो आप ये तीन आदमी ना दिखाई देते, आपके साथ सब खड़े होते। आज मोदी जी पर सबको भरोसा है और आज अमन और चैन के साथ में हर आदमी गंगा जमनी तहजीब को लेकर आगे बढ़ रहा है, देश विकास की तरफ बढ़ रहा है। इसको माहौल खराब करने का प्रयास मत करिए, क्योंकि आपके इस कृत्य से देश का माहौल खराब हो रहा है। लोग इस बात पर टिप्पणियां करने लगे हैं, तो ये मुझे नहीं, इनको जवाब देना चाहिए, देश की जनता को जवाब देना चाहिए कि आपकी फंडिंग कहां से हो रही है। All India Muslim Personal Law Board जो एक संस्था है, इस संस्था को फंडिंग कौन कर रहा है, इसके पीछे इसका उद्देश्य क्या है, क्यों आप रिट पिटीशन दायर करिए, उसके लिए मना नहीं कर रहा कोई आपको, लेकिन इस तरह से अनर्गल बयान दे देकर माहौल को खराब करना, लोगों को उकसाने वाला बात, गुमराह करने वाली बात, ये काम अच्छा नहीं है, इससे आपको बाज आना चाहिए।
तो ये थे मोहसिन रजा, साफ तौर पर कह रहे हैं कि एक माहौल को ख़राब करने की कोशिश कर रही है All India Muslim Personal Law Board, और ये वो लोग हैं जिन्होंने पहले कहा था कि वो सुप्रीम कोर्ट के तमाम फैसले को मानेंगे, लेकिन अब क्या हो गया कि अचानक से दोबारा इतनी बड़ी मीटिंग की जा रही है। नीरज कुमार के साथ कुमार अभिषेक, लखनऊ।